नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम करेंगे Worksheet नंबर एक सौ सड़सठ। ये हमारी हिंदी की कार्यपत्रिका होने वाली है 11 फरवरी 2021 की। इधर बच्चे अपनी क्लास का सेक्शन, यहाँ पर अपना नाम और यहाँ पर अपने टीचर का नाम लिखेंगे। आज हम फिर से अपनी हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम से पाठ सबसे अच्छा पेड़ से वर्कशीट करने वाले हैं। चलिए, अगर आपने पाठ नहीं पढ़ा तो आप इस पाठ को जरूर पढ़ लें। प्यारे बच्चों, आशा है कि आप सब स्वस्थ व खुश होंगे। बच्चों, हमने पिछली कार्यपत्रिका में पाठ सबसे अच्छा पेड़ के बारे में बहुत सारी बातें जानी। कहानी में हुई तीनों भाइयों की बातचीत के माध्यम से हमने जाना कि प्रत्येक पेड़ का अपना अपना महत्व होता है। ठीक है, तो ये हमने पाठ पढ़ लिया था। अगर आपने ये पाठ नहीं पढ़ा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप इस पाठ को जरूर जरूर पढ़ें। चलिए अब आते हैं प्रश्न नंबर एक पर। यहाँ पर लिखा है कि आइए अब पेड़ों की उपयोगिता पर आधारित निम्नलिखित अनुच्छेद को बोलकर पढ़ते हैं और बॉक्स में से उपयुक्त शब्द चुनकर खाली स्थानों में भरते हैं। तो यहाँ पर हमें पांच शब्द दिए गए हैं, इनका इस्तेमाल करके हमें यहाँ पर जो खाली जगह है वहां पर इनको लिखना है। तो आइए ये पैराग्राफ हम पढ़ लेते हैं और इन शब्दों को भी एक एक करके लिख लेंगे। सबसे पहले वृक्ष यानी पेड़, अर्थात पेड़ हमारी धरती का हरा सोना है। तो वृक्ष को यानी पेड़ को क्या बोल रहा है? हरा सोना बोल रहा है। ये हमारे लिए प्रकृति का अनमोल क्या है? खजाना, अनमोल खजाना है। ठीक है, अनमोल खजाना है। पेड़ों के कारण ही हमारी पृथ्वी पर जीवन फलता फूलता है। पेड़ हमारी पृथ्वी से हजारों सालों, ठीक है, हमारी पृथ्वी पर हजारों सालों से है। ठीक है, ये चल फिर नहीं सकते लेकिन हमारी तरह सांस ले सकते हैं। ये हमें साफ क्या देते हैं? हवा। ठीक है, साफ हवा देते हैं। पेड़ सच्चे योद्धा हैं जो जन्म से ही हमारे लिए प्रदूषण से लड़ते रहते हैं और हमें स्वच्छ और सुंदर वातावरण, ठीक है, वातावरण प्रदान करते हैं, यानी अच्छा वातावरण, अच्छा एनवायरनमेंट हमें देते हैं। पेड़ों से हमें फल, सब्जियां और अनाज, ठीक है, अनाज क्या होता है? जो जैसे आप जो खाते हैं गेहूं चावल, वो क्या है? अनाज है। ईंधन, कागज, फर्नीचर और रबड़ आदि मिलते हैं। बारिश भी पेड़ों के कारण ही होती है। देखा बच्चों, पेड़ बहुत अनमोल है, इसलिए हमें अपने इस हरे सोने को संभाल कर रखना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर पेड़ों के बारे में कुछ बातें बताई थी और कुछ शब्द जो रह गए थे उनको भी हमने लिख लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दो में क्या लिखा है कि नीचे कुछ पत्तों के चित्र दिए गए हैं, इन्हें पहचान कर इनके नाम लिखिए और बताइए कि इनका प्रयोग किन किन कामों के लिए किया जा सकता है। तो यहाँ पर तीन तरह के पत्ते हैं। हम पहले ये बताएंगे कि ये पत्ते कौन से हैं और फिर ये भी बताएंगे कि इनको कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले ये क्या है? ये है धनिया। ठीक है, ये धनिया है। फिर ये क्या है? ये है केला।
ये केले का पत्ता है और ये है, ये क्या है? ये है नीम का पत्ता, ठीक है। तो ये हमने बता दिया कौन कौन से पत्ते हैं। अब आइए देखते हैं कि इनको इस्तेमाल कैसे किया जाता है किन किन कामों के लिए। तो ये देखिए, धनिया के पत्तों का उपयोग सब्जी की सजावट और ताज़े मसालों के रूप में किया जाता है, ठीक है। ये आप अपने आंसर में लिखेंगे। दूसरा, केले के पत्ते पर अक्सर खाना परोसा जाता है जिससे उस खाने का पोषण बढ़ जाता है, ये केले के पत्ते का काम होता है। और नीम के पत्तों का उपयोग औषधि बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ये तीनों का हमने उपयोग देख लिया है, तीनों आप अपने आंसर में लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तीन में लिखा है कि पाठ सबसे अच्छा पेड़ में आपको कौन सा पेड़ सबसे अच्छा लगा और क्यों, यानी आप यहाँ पर आपको अपना आंसर बताना है कि आपको कौन सा पेड़ सबसे अच्छा लगा। मैंने एक आंसर लिखा, आप चाहे तो उसे लिख सकते हैं। जैसे ये देखिए, मुझे आम का पेड़ सबसे अच्छा लगा क्योंकि इससे हमें ठंडी छाया के साथ साथ मीठे आम जिसे हम फल के रूप में खा सकते हैं और कच्चे आम जिनसे हम अचार बना सकते हैं, ये भी मिलते हैं, ठीक है। तो इस आम के पेड़ से हमें बहुत सारी चीजें मिलती हैं, ये आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चार में लिखा है कि घर की तलाश में निकलने से पहले पाठ सबसे अच्छा पेड़ के तीनों भाई कहाँ रहते होंगे, लिखिए। तो आपको यहाँ पर एक अंदाजा सा लगाना है कि जब हमने कहानी पढ़ी, हमने देखा कि तीनों भाई नए घर की तलाश में अपने घर से निकले थे। तो ये पूछ रहा है कि अंदाजा लगाइए कि वहां से निकलने से पहले ये अब तीनों भाई कहाँ रहते होंगे। तो इस तरीके से आप ये आंसर लिख सकते हैं अपना कि तीनों भाई घर की तलाश में निकलने से पहले एक ही पुरानी टूटी हुई झोपड़ी में रहते होंगे, इसलिए उन्हें जरूरत पड़ी होगी कि हमारे पास अपना अपना एक नया घर हो, एक नई झोपड़ी हो, ठीक है। तो ये आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न नंबर पांच में लिखा है कि पेड़ बचाओ जीवन बचाओ नारे को दर्शाते हुए एक पोस्टर बनाइए। तो यहाँ पर आपको एक पोस्टर बनाना है जिसमें आप क्या बताएंगे कि पेड़ ही हमारा जीवन है, ठीक है। और आप ये वहां पर लिखेंगे नारा पेड़ बचाओ जीवन बचाओ। तो ये वाला क्वेश्चन बच्चे अपने आप करेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपको अपनी रिमझिम की कार्य पुस्तिका यानी वर्कबुक में से पेज नंबर 144 और 148 भी करना है।
आज की क्लास यहीं खत्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।